आज हम लोग डिस्कशन करेंगे directing पे। किस पे? Directing पे। कि directing क्या होता है? Management का एक function होता है directing, ये तो आप जानते होंगे। तो मैं इसको कनेक्टिविटी थोड़ा सा बना देता हूं पहले से। जब कनेक्टिविटी नीचे से ऊपर तक मैं लेके जाऊंगा ना तो आपको चीजें समझ में आएंगी। बार बार जब आप चीजों को एनालाइज करेंगे तो कंफर्म भी हो जाएंगे। इसमें कोई शक नहीं कि management के पांच मेन फंक्शंस में से जो सबसे कॉम्प्लेक्स function होता है, जो जिसे हम directing को ही मानते हैं। इसमें बहुत सारे और भी इसके एलिमेंट्स होते हैं जिसकी वजह से बच्चे कंफ्यूज हो जाया करते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान से फर्स्ट फाइव मिनट्स को और ज़्यादा ध्यान से देखेंगे तो एक बार जब फ्लो आपका बन जाएगा तो दिक्कत नहीं होगी। और इसी को आपका कनेक्टिविटी बनाने के लिए मैंने यहां से शुरुआत कर दिया, ध्यान दीजिएगा। Management के पांच इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं, है ना। जो पहला function क्या है बताइए? प्लानिंग। दूसरा ऑर्गेनाइजिंग, तीसरा स्टाफिंग, चौथा क्या है? This is directing, और अगला क्या आएगा? कंट्रोलिंग। हम इसी directing को पढ़ने जा रहे हैं ना, ठीक है। अब थोड़ा सा management के फंक्शंस के बारे में थोड़ा सा एक मिनट और बात कर लेता हूं। Management के पांच फंक्शंस का मतलब यह है कि management के में पांच काम करने होते हैं। कितना? और management का ये सभी काम जो है ना कंटिन्यूअस प्रोसेस है। आसान भाषा में समझिए, इससे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स भी आपके आसान हो जाएंगे। ये पांच के पांच फंक्शंस जो होते हैं ना, ये सभी जो पांच काम है management के अंदर, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है। मतलब इन पांचों काम को लगातार करते रहना होता है हमें। ऐसा नहीं है कि एक इसको कर लिए और फिर सो जाओ, आप काम होता रहेगा। ये वॉशिंग मशीन का वो नहीं है कि आपने एक बार पंद्रह मिनट पे इसको लगा दिया है तो ये काम पंद्रह मिनट तक करता रहेगा, ऐसा नहीं है। आपको लगातार इसको काम इस पे स्टेप लेने की जरूरत पड़ती रहती है। मैं आपको शॉर्ट में बताता हूं कि प्लानिंग कहां क्या होता है। सबसे पहले हम management में क्या पहला काम क्या करते हैं? प्लानिंग। क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है, किसको करना है, ये सारी चीजें जब हम तय कर लेते हैं तो इसे क्या बोलते हैं? प्लानिंग। अगला स्टेप ऑर्गेनाइजिंग। लाइक यहां पर हम ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? ऑर्गेनाइजेशन। हम इसमें यह बनाते हैं कि कितने डिपार्टमेंट्स होंगे, कितने डिपार्टमेंट्स होंगे, कितने सेक्शंस होंगे, ठीक है ना। ये सारी चीज ऑर्गेनाइजिंग में। अभी सब होंगे, क्या करेंगे, इस पे आ रहे हैं हम, है ना। ये सब सारी चीजें सेट कर लेते हैं, ये ऑर्गेनाइजिंग होता है। फिर हम एलिजिबल लोगों को, योग्य लोगों को ढूंढ कर लाते हैं और काम पे लगाते हैं, इसे क्या बोलते हैं हम? स्टाफिंग। अगर आप गौर से देखोगे तो अभी तक जो हम काम कर रहे थे ना, अभी तक एक्शन स्टार्ट नहीं हुआ था।
काम स्टार्ट अब होता है कहां से? directing से। काम की शुरुआत directing, मतलब कि देखो पहले प्लानिंग किया, ऑर्गेनाइजिंग कर लिया, अब स्टाफिंग भी हो गया, अब हम सभी स्टाफ्स को, लोगों को, एम्प्लॉइज को अब टॉप लेवल ये बोलेगा कि भाई अब हम उसको कहेंगे चलो काम स्टार्ट करो, गोल की प्राप्ति करने के लिए अब लग जाओ, है ना। इसे क्या बोलेंगे हम? directing. तो काम की शुरुआत एक्चुअल में कहां से होता है? काम की शुरुआत एक्चुअल में हम लोग करते हैं directing से। और फिर लास्ट में क्या होता है? कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग का मतलब क्या होता है कि सीधी सी बात यह है, मैं आगे इसका तो एक्सप्लेनेशन आपको मिलना ही है डिफरेंट लेक्चर्स में, आ, लेकिन मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि जैसा कि हमने प्लानिंग किया था, क्या हम उस प्लानिंग पे खरे उतर पाए? इसकी जांच करना क्या होता है? कंट्रोलिंग कहलाता है। और इसकी जांच करके अगर जो रिजल्ट हमें मिला, अगर हम वो कर पाए तो और बेहतर कैसे करेंगे, इस पे ध्यान देना, और अगर नहीं कर पाए तो करेक्टिव एक्शन लेंगे, है ना, करेक्टिव मेजर्स निकालेंगे और उसके अगेंस्ट एक्शन लेंगे ताकि हम अपने गोल को अचीव कर पाए। That is called controlling. तो चलिए directing क्या है समझिए। एक्शन की शुरुआत कहां से होती है? directing से। समझ में आई बात? मैं आपको इसके लिए एक एग्जाम्पल देता हूं और बहुत बेहतरीन वाला, और ये वाला एग्जाम्पल जैसे ही समझ में आएगा, एक घरेलू एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। जैसे ही ये बातें आपको समझ में आ जाएंगी ना, फिर आपको directing 100% समझ में आ जाएगा। इससे रिलेटेड जितनी भी बातें सब कंफर्म कर लोगे आप आराम से। तो चलिए ध्यान दीजिए, सपोज हमारे यहां ना, सपोज आपके यहां 500 गेस्ट्स आने वाले हैं, 500 गेस्ट्स आने वाले हैं, और आप चाहते हो कि उनको बिल्कुल उनका बेहतरीन ढंग से हम welcome करें और उनको बेहतरीन ढंग से विदा भी करें, वो खुश हो जाएं। तो उनका सही ढंग से welcome करना, सारी चीजों को ढंग से देखना, उनको सही ढंग से खाना प्रोवाइड हो जाए, है ना, बिल्कुल ढंग से उन्हें हम विदा भी कर पाए, बिल्कुल घरेलू। और हर कोई इस तरह की चीजें। और देखो ना, अक्सर जाते होगे तुम लोग कभी कभार बारात में, जो कि अच्छी चीज नहीं है, तो आप देखते होगे कि बहुत सारे बारात का मैनेजमेंट बड़ा अच्छा होता है और बहुत सारे बारात का मैनेजमेंट खराब होता है। तो कई बार सब कुछ होते हुए भी चीजें बिगड़ जाती है ड्यू टू मैनेजमेंट ओनली। तो आप गौर कीजिए, अब चूंकि हमें बेहतरीन ढंग से काम करना है तो हमने प्लानिंग कर लिया, हमने बना दिया। अब क्या कि देखो, पहले प्लानिंग कर लिया कि हमें क्या करना है, क्या क्या खाना खिलाना है, कितने लोगों को बुलाना है, कहां पे खिलाना है, क्या क्या सर्व करना है, ये सारी चीजें हमने कर लिया। That is planning. Main उद्देश्य क्या है? सभी बारातियों को खुश कर देना है, या सभी गेस्ट, यहाँ पे बारात नहीं आ रहा है, हमारे गेस्ट्स आ रहे हैं, किसी फंक्शन में आपने इनवाइट किया है, ये मेरा हम लोग का मेन उद्देश्य है। अब क्या किया आपने, अगला स्टेप, आपने देखा कि यार इस काम को करने के लिए सेक्शन बना दिया आपने, डिपार्टमेंट बना दिया, ठीक है ना। जैसे कि जब कोई गेस्ट आएंगे तो उनको बिठाने तक का इंतजाम के लिए एक अलग डिपार्टमेंट, खाने का डिपार्टमेंट अलग बना दिया, है ना, और उनको रेस्ट करवाने का डिपार्टमेंट अलग बना दिया आपने। सपोज तीन डिपार्टमेंट, ये क्या कहलाएगा? ऑर्गेनाइजिंग। थोड़ा शॉर्ट में बता रहा हूं, ये क्या कहलाएगा? आपने ऑर्गेनाइज कर लिया आप चीजों को। अच्छा, कहां पर कितने लोगों की जरूरत है, है ना, सब चीज तय हो गया। अब जब सारी चीजें तय हो गई तो फिर आपने उन लोगों को जहां पर जितने लोगों की जरूरत थी ढूंढ कर आपने बिठा मंगवा लिया। ये क्या कहलाया? स्टाफिंग। अभी तक काम स्टार्ट हुआ है क्या? ध्यान दो, अभी समझ में आएगा आपको। अभी तक काम स्टार्ट हुआ है? अभी तक काम स्टार्ट नहीं हुआ है। अब मेहमान आ गए, गेस्ट्स आ गए, अब क्या होगा? वो जो तीन स्टेप तक जो हम काम कर रहे थे ना, अब उसको हम जमीनी मतलब कि धरातल पे लाने का काम अब स्टार्ट होगा। अब काम स्टार्ट होगा। वो जो हमने स्टाफ, जिन लोगों को स्टाफिंग करके लोगों को बुलाया ना, अब वो काम स्टार्ट करेंगे। वेलकम करने की जिम्मेदारी एक डिपार्टमेंट की थी, खाना खिलाने की जिम्मेदारी दूसरे डिपार्टमेंट, उनको रेस्ट करवाने की जिम्मेदारी तीसरे डिपार्टमेंट की थी। एग्जाम्पल, हर डिपार्टमेंट्स में लोग आ चुके हैं। अब काम स्टार्ट एक्चुअल में यहां से होना है। कहां से बोलो? कहां से? directing से। समझ में आई बात? अब directing करेगा कौन? आप समझिए, directing समझ में आ गया? अब directing का काम कहां से स्टार्ट होता है समझो। टॉप लेवल किसको डायरेक्ट करेगा? मिडिल लेवल को। मिडिल किसको डायरेक्ट करेगा? लोअर लेवल को। लोअर लेवल किसको डायरेक्ट करेगा? प्लेटफॉर्म को। और ये सारी चीजें हमने ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बना लिया है। हमारा हमारा जनरल मैनेजर ऑलरेडी है, जनरल मैनेजर है, उसके अंदर बहुत सारे managers हैं। अब वो top level, middle level, levels of management आप कंफर्म करें। तो कभी भी डायरेक्शन देने का काम का क्या मतलब होता है आप समझिए। अब मैं हूं टॉप लेवल, आप सभी को यह जिम्मेदारी दी गई है, ठीक है, और हर डिपार्टमेंट का एक हेड आपको बना दिया गया। मतलब आप समझो, आप एक डिपार्टमेंट के हेड हो, आपका एक मित्र दूसरे डिपार्टमेंट का हेड है, आपका एक और मित्र है जो तीसरे डिपार्टमेंट का हेड है। जितने डिपार्टमेंट्स बनाए उसका एक हेड भी बनाया, और अब सभी का हेड मैं हूं। मैं आपको डायरेक्शन दूंगा कि देखो ऐसा है ना, गेस्ट आ गए, तुम इस तरह से इस तरह से काम करना, और मैं लगातार आप पे नजर बना के भी रखूंगा, ठीक है ना। अब मैंने आपको डायरेक्शन दिया, क्या आप भी मुझे कभी डायरेक्शन दोगे? नहीं, आप मुझे कभी डायरेक्शन नहीं दोगे, क्योंकि आप मुझे डायरेक्शन दे भी नहीं सकते। आप मेरे सब ऑर्डिनेट जूनियर हो, आप आपका लेवल नीचे है, साधारण भाषा में बात करें। आप मुझे कम्युनिकेशन कम्युनिकेट कर सकते हो चीजों को, आप रिक्वेस्ट कर सकते हो, आप मुझे आप मुझे डायरेक्शन नहीं दे सकते, याद रखना। डायरेक्शन मैंने दिया, आप तीन जो हेड्स को बनाया ना मैंने, डिपार्टमेंट हेड्स, मैंने उन तीनों को डायरेक्शन दिया, तुम ऐसे करना, तुम ऐसे, तुम ऐसे करना, डन। अब आप किसको डायरेक्शन दोगे? आपके टीम के अंडर में जो लोग काम कर रहे हैं उसको डायरेक्शन आप दोगे।
समझ रहे हो क्या? तो डायरेक्शन कभी भी स्टार्ट, जो काम की शुरुआत कहां से होती है एक्चुअल में, धीरे धीरे दिमाग में बात आ रही है, एक्चुअल में डायरेक्शन से, directing से काम स्टार्ट होता है, management के फोर्थ function से काम स्टार्ट होता है। अब जब ये काम स्टार्ट हो गया, डन। अब दूसरी बात आपने ये समझा कि डायरेक्शन कहां से स्टार्ट होता है, टॉप लेवल किसको देगा, तो मतलब ये टॉप से कहां तक, बॉटम तक आता है, ऊपर से। डायरेक्शन कभी भी ऊपर से नीचे की ओर आता है। एक और बात मैं बता दूं आपको, डायरेक्शन के बारे में बता रहा हूं मैं अभी आपको, अब सुनते रहे आराम से, मेरे पढ़ाने का प्रिंसिपल आपको पता होगा, जो बात मैं कर रहा हूं उसको सुनते जाओ, हम किसी भी मेन पॉइंट से इसको तुरंत चिपका देंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा मैं क्या पढ़ा रहा था अभी। कहानी याद है ना, गेस्ट आने वाला, काम की शुरुआत मेहमानों को सर्व करना ही मेन उद्देश्य था ना, शुरुआत यहीं से हो रही है ना। इससे पहले तो हम इसको, इस पर आने की तैयारी कर रहे थे पहले के तीन स्टेप में। काम की शुरुआत directing से, कहां से, ऊपर से नीचे डायरेक्शन का काम होगा, मैं आपको दूंगा, आप अपने जूनियर को देना, डन। मैंने एक बात और बताया कि management का कोई भी function वो लगातार चलने वाली प्रक्रिया है क्या, कंटिन्यूअस प्रोसेस है या रुक जाता है? ये लगातार डायरेक्शन का काम भी लगातार चलता रहेगा, ये भी याद रखिए। ये सारी बातें जो मैं अभी बता रहा हूं एक्चुअल में ये क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ directing है या नेचर ऑफ directing है या फीचर्स ऑफ डायरेक्शन, समझ रहे हो क्या? ये directing के कैरेक्टरिस्टिक्स बता रहा था एक्चुअल में। इस डायरेक्शन में गौर कीजिएगा, अब अगली बात पर ध्यान दीजिए। आगे की बात करने से पहले मैं एक बात और बताता हूं फट से, यहां इसको मैंने ऐड कर दिया है, एलिमेंट्स ऑफ डायरेक्शन। जब पहले ये बात बता दूंगा ना मैं, तब डेफिनेशन पे लाऊंगा। कई बार मुझे लगता है कि इन चीजों को समझे बिना बच्चे डेफिनेशन कभी समझ ही नहीं पाते, इसलिए मैं एक अलग मोड यूज करता हूं। अभी तक की बातें सबको समझ में आ रही होगी, गारंटेड। किसी को दिक्कत है नहीं? एकदम कोई किसी का सर भारी हो रहा है, पता नहीं क्या चल रहा है, कुछ नहीं ना, आराम से समझ में आ रही होगी बातें। अब आइए, पहले एक बात फिर से बताओ, डायरेक्शन कौन देता है? ऊपर वाले। डायरेक्शन को देने का मतलब समझते हो क्या होता है? डायरेक्शन देने का मतलब होता है राह दिखाना, रास्ता दिखाना, ये बताना कि तुम्हें ये काम कैसे करना चाहिए, ठीक है ना। तो इस डायरेक्शन में चार चीजें आती है एक्चुअल में। कौन कौन बताए? Communication, supervision, motivation and leadership. फिर से देखिए एलिमेंट्स, ध्यान से सुनिए, एलिमेंट्स ऑफ डायरेक्शन चार हैं। कितने एलिमेंट्स हैं? चार एलिमेंट्स हैं डायरेक्शन के। कौन कौन? पहला ध्यान दीजिए, communication. Communication में क्या करते हैं मतलब पता है आपको?
अपनी बात दूसरों, अपने आइडियाज को दूसरों तक पहुंचाना, अपने फीलिंग्स को सक्सेसफुली दूसरे तक पहुंचाना क्या कहलाता है? Communication. Clear? It's a part of directing. ये किसका पार्ट है? तो directing के अंदर ये चार चीजें करनी होती है। आप एक इसको इस तरह समझिए कि डायरेक्शन, directing के अंदर भी चार काम है। Management का एक काम directing, और directing के अंदर कितने काम होते हैं? चार काम करने होते हैं। क्या क्या बोलो? अपनी बात सबॉर्डिनेट्स तक पहुंचाना, communication, अपने फीलिंग, अपने आइडियाज को, अपनी सोच को सक्सेसफुली आप तक पहुंचाना directing का ही पार्ट है। क्लियर? दूसरा सुपरविजन। सुपरविजन का मतलब होता है दूसरों के काम पे नजर बना के रखना। सुपरविजन का क्या काम है? सबॉर्डिनेट्स। अब नजर आप अपने से ऊपर वाले के काम पर बनाओगे या नीचे वालों के काम पर बनाओगे? नीचे वालों के काम पर नजर बना के रखोगे। एम आई राइट? चलिए, नजर बना के मतलब नजर बना के रखने का मतलब मैं भी ऑफिस से बैठकर आपको मैं कहता हूं पढ़ो, क्लास में बैठे हो तो मैं सुपरविजन कर रहा होता हूं, समझ रहे हो? मैं देख रहा होता हूं कि तुम काम कर रहे हो नहीं कर रहे हो। अगर ढंग से नहीं कर पा रहे हो तो मुझे तुम्हें बताना होगा, communication करना होगा कि देखो इस तरह से काम करना करना है। अगर तुम काम ठीक से नहीं कर पा रहे हो तो एक और काम, मोटिवेशन। मोटिवेशन मतलब समझ में आ रहा है क्या होता है? कुछ ऐसा करना, कुछ ऐसा मैं आपको बताऊं, कुछ ऐसी बातें करूं कि आप उत्साहित होकर पढ़ने लग जाओ। उसी तरह बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में कुछ ऐसा करना ताकि employees पूरे दिल से, ईमानदारी से गोल की प्राप्ति पे लग जाएं, ढंग से काम करने लग जाएं। That is called motivation. मतलब आपके अंदर एक उत्साह आ जाए कि नहीं हमें ढंग से करना है, बेहतरीन ढंग से करना है। That is called motivation. Clear? And last में क्या है? Leadership. Leadership का मतलब क्या होता है? लीड करना। देखो जो लीड करता है उसको लीडर कहते हैं। अब सीधे किसी को आदेश दे रहे हो, सुनो ये काम करो, ये काम करो। मैं एक एग्जांपल बता रहा हूं। लीड करना और आदेश देना दोनों में अंतर होता है। मैं अगर आपका लीडर हूं, चलो हम लोग एक मिशन पे निकले हैं, ठीक है ना, रात के अंधेरे में हम लोग मिशन पे निकल के हैं, तो हमें सबसे आगे रहना चाहिए या हमें तुम्हें आदेश देना चाहिए चलो तुम आगे निकलो? ऐसा नहीं। हमें आपको यह महसूस कराना चाहिए कि मैं आपके साथ हूं, है ना, मैं सबसे आगे हूं। आपकी कोई समस्या है तो इसको प्यार से हमें डील करते हुए चीजों को सॉल्व करना चाहिए और साथ में कुछ इस तरह से आपसे हमें काम करवाना चाहिए लाइक मैं एक लीडर हूं और आप सभी हमारे team member हो। ये सारा काम किसके अंदर आता है बताए? किसके अंदर आता है बताओ? Directing के ये एलिमेंट्स हैं। और अब अगर directing का डिफिनेशन बनाना होगा तो आप बहुत इजीली इसको डिफिनेशन भी बना लोगे। आपको लग रहा होगा कि बाकी चीजों पे तो हम लोग आए ही नहीं, मैं आपको बता रहा हूं मैक्सिमम चीजें अभी आप पढ़ चुके हो। अब आइए, अब हम आपको बताते हैं directing का डिफिनेशन, और मेरे ख्याल से आप समझ जाओगे। डेफिनेशन ऑफ directing देखिए क्या है।
The process of instructing, instructing, guiding, counselling, motivating and leading people in the organization to achieve its goal. समझ रहे हो? इसी को क्या बोलते हैं बोलो? इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Directing. तो जब भी तुम्हें directing का डिफिनेशन देना हो, मैं यूनिक चीजें बता रहा हूं, तुम कंपैरिजन कर लेना, अदर लेक्चर से भी तुम्हें समझ में आ जाएगा। इस पर रिसर्च किया हमने फिर से दोबारा कि बच्चे को इजीली और कैसे समझ में आएगा। तो जब भी directing का डिफिनेशन देना हो तो उन चार एलिमेंट्स को याद कर लेना। तो ये किस चीज का प्रोसेस है बताओ? इंस्ट्रक्शन देना, अरे इंस्ट्रक्शन समझ में आ रहा है ना? डायरेक्शन देना मतलब इंस्ट्रक्शन देना, रास्ता दिखाना, समझ लो डायरेक्शन का मतलब समझ लो रास्ता दिखाना। देखो इधर से जाओगे तो अच्छा रहेगा, यहां से टर्न ले लेना तो अच्छा रहेगा, that is called direction देना। तो directing एक्चुअल में क्या है? इंस्ट्रक्शन देने का प्रोसेस है। किसी को गाइड करते हैं हम इसके अंदर, काउंसलिंग करते हैं, मोटिवेट करते हैं, लीड करते हैं। एम आई राइट? इसी को क्या बोलते हैं हम? Directing. मेरे ख्याल से बात समझ में आ गया होगा। और ये सारा काम क्यों करते हैं? गोल यानी ऑब्जेक्टिव को प्राप्त करने के लिए, जो ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल है या ऑब्जेक्टिव है उसको पूरा करने के लिए काम किया जाता है। क्लियर हो गया? Any problem you have? अब यहां पे देखो, मैं ये पहले बता चुका हूं आपको, इसमें कोई दिक्कत नहीं, एक मिनट के अंदर ये पॉइंट खत्म होगा। फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ directing या नेचर ऑफ directing पहले बता चुका हूं। यहां पर क्या directing इनिशिएट्स एक्शन, मैं बता चुका हूं। Directing क्या करता है? एक्शन की शुरुआत कहां से होती है बोलो? Directing से होती है। नेक्स्ट देखो, directing takes place at every level of management. Directing her level पे होता है क्या? मैं तुम्हें डायरेक्शन दे रहा हूं, ये बातें मैं पहले ही बता चुका हूं आपको। मैं चाहता तो सीधे इस स्लाइड को लाता और बात स्टार्ट करता, नहीं समझ पाते जितना कि अभी समझ पा रहे होगे तुम। Am I right? अभी देखो, directing सभी लेवल पे होता है। टॉप लेवल किसको, मिडिल लेवल किसको? टॉप लेवल मिडिल लेवल को डायरेक्शन देगा, मिडिल लेवल और लोअर लेवल प्लेटफॉर्म को। चलिए आइए, directing is a continuous process. अरे हाँ या ना? Directing कंटिन्यूअस प्रोसेस है यार। चलिए उसके बाद directing flows top to bottom, ये बात भी क्लियर है? यस। अब आइए एक छोटा सा पॉइंट और देख लेते हैं और काम खत्म करते हैं। इंपोर्टेंस ऑफ directing, डायरेक्शन का इंपोर्टेंस क्या है? देखिए, इनिशिएट्स एक्शन, एक्शन की शुरुआत यहीं से होती है ना, ये इसका महत्व है। इंटीग्रेटेड ग्रुप एक्टिविटीज, ये इंटीग्रेटेड ग्रुप एक्टिविटीज है। ग्रुप एक्टिविटीज को सक्सेसफुली मूव करने के लिए हम directing का यूज करते हैं। प्रोवाइड्स मोटिवेशन, इससे मोटिवेशन होता है। अरे बात समझ रहे हो क्या? आवश्यकता अनुसार हम यहां पे चेंज कर सकते हैं। Provides stability and balance in the organization, ये ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबिलिटी लाता है। ऑर्गेनाइजिंग के directing के बिना स्टेबिलिटी नहीं आ सकता। तो कुल मिलाकर सक्सेसफुली गोल अचीव करने के लिए directing का होना जरूरी है। अब छोटी सी बात, थ्री मिनट्स ओनली।
और क्योंकि इसका बेस आपका क्लियर है तो आपको हंड्रेड परसेंट कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। देखिएगा प्रिंसिपल्स ऑफ directing. देखो मैंने इससे पहले भी कहा है कि किसी भी काम को करने के कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं, और अगर उस प्रिंसिपल को फॉलो करके अगर आप उस काम को करोगे तो उसमें सक्सेस का के चांस बढ़ जाते हैं। जैसे एग्जांपल मैं बताऊं, मैंने कई बार बताया है, कई बार, अनेकों बार बताया है। एक सिंपल एग्जांपल, कपड़ा धोने का क्या प्रिंसिपल है? कपड़ा धोने का प्रिंसिपल, अगर बेहतरीन ढंग से तुम्हें कपड़ा धोना है तो क्या <clears throat> क्या करोगे? चले बॉइल्ड राइस बनाने का क्या प्रिंसिपल है? तो कपड़ा धोने का सही प्रिंसिपल, जो प्रिंसिपल सिद्धांत, मतलब उन सारी चीजों को बताओ। मैं ये बात कर क्यों रहा हूं मालूम है? बच्चे को ये पता ही नहीं चल पाता कि प्रिंसिपल्स का क्या मतलब है। तो प्रिंसिपल और directing क्या खाक समझेंगे? वो नहीं समझ पाएंगे ना। पहले तो प्रिंसिपल समझे, सिद्धांत क्या होता है। मैं आपसे सिंपल एग्जांपल पूछ रहा हूं कि कपड़ा धोने का प्रिंसिपल बताओ। तो सबसे पहले अगर आपको कपड़ा धोना है ना तो आठ दस घंटे पहले इसको पानी में डालो, ठीक है ना। दूसरा जल्दी से बताता हूं मैं, फिर दूसरा क्या कर लो, इसको तुम इसमें जब फिर धोगे तो इसमें पानी भी कम खत्म हो, खर्च होगा और डिटर्जेंट पाउडर भी कम लगेगा, क्योंकि उसकी गंदगी पानी से निकल गई होगी, उसको कपड़े को पटकना भी नहीं पड़ेगा ज्यादा, उसको पटको नहीं। और उसके बाद उसके बाद सुखाओ कहां पर? ठंडे में, धूप में मत सुखाओ। ये कपड़ा धोने का प्रिंसिपल है। तो मतलब कि कपड़ा अगर धो रहे हो तो किन बातों को ध्यान में रखोगे जो बेहतर वे में कपड़ा धो पाओगे। उसी तरह से क्वेश्चन यहां पर है कि अगर आप तुम directing का काम कर रहे हो तो किन बातों का ध्यान रखोगे कि तुम सही वे में directing के काम को कर पाओगे। That is called principle of directing. तो अगर आप directing के काम को सही से अंजाम देना चाहते हो तो पहला प्रिंसिपल है मैक्सिमम इंडिविजुअल कंट्रीब्यूशन। हर इंडिविजुअल का मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन करवाओ, उनको मोटिवेट करो, उनको सुपरवाइज करो, है ना, उनको लीड करो, जो करना है करो। हर इंडिविजुअल का मैक्सिमम उनसे क्या लो, आउटपुट लो। मैक्सिमम इंडिविजुअल कंट्रीब्यूशन पे ध्यान दीजिए। मतलब आपकी जो कैपेसिटी है उसको मैक्सिमम यूज करवा लो, तब मैं एक बेहतर मैनेजर हूं। आइए हार्मोनी ऑफ ऑब्जेक्टिव्स, ध्यान दीजिए। एम्प्लॉइज का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? जो जॉब करने हैं ना, उनका मकसद है ज्यादा से ज्यादा सैलरी कमाएं, ज्यादा से ज्यादा रिटर्न लें हम, है ना, ताकि हम ज्यादा से ज्यादा हम घर पर लेके जा सके पैसा। उनका ऑब्जेक्टिव तो यह है।
और management का ऑब्जेक्टिव क्या है? ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट कमाना। अब इनके बीच सामंजस्य बनाना भी ये management directing का एक प्रिंसिपल है। सामंजस्य कैसे बनाएगा? हम उनको यकीन दिलाएंगे। अगर आप मेरे कर्मचारी हो, मैं आपको यकीन दिलाऊंगा, देखो तुम मेहनत से काम करो, ठीक है ना, आप अगर मेहनत से काम करोगे तो हमारे बिजनेस का प्रॉफिट बढ़ेगा, और जब हम प्रॉफिट हमारा बढ़ जाएगा ना तो हम आपको भी बोनस देंगे, आपका भी डेवलपमेंट होगा। और जब उनको ये यकीन दिलाओगे, मोटिवेट करोगे, तो वो दिल से काम कर पाएंगे। सिर्फ आदेश देकर, दबाव में रखकर किसी से काम नहीं करवाया जा सकता। और अगर आप चाहते हो इस तरह काम करवाएं तो आपको management का पहला लाइन भी पता नहीं है। कुछ इस तरह लोगों से काम करवाना, लीडिंग कैपेसिटी इसी ये बोलते हैं, जो पूरे दिल से और मन से आप काम करें और आपके भी हित का ध्यान हम रखें, सेल्फिशनेस हमारे अंदर ना हो, that is called management. तो हार्मोनी बनाइए। उसके बाद यूज ऑफ इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन, ध्यान से सुने, यूज ऑफ इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन। देखो फॉर्मल क्या होता है और इनफॉर्मल क्या होता है। फॉर्मल मतलब जब ऑफिशियली बात होती है उसको फॉर्मल कहते हैं, और जब अनऑफिशियली आप बात करते हो तो इसे इनफॉर्मल कहते हैं। जैसे कि एज अ टीचर मैं अगर आपसे पूछूं कि क्या तुमने क्वेश्चन बनाया, क्लास में आकर मैं बातें कर रहा हूं, है ना, फिर मैंने कहा अच्छा ठीक है मैं बताता हूं, तो ये सारी बातें फॉर्मल है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछ लूं और बताओ सब घर में ठीक है, तो ये कौन सी बात है? इनफॉर्मल है। तो फॉर्मल और इनफॉर्मल कम्युनिकेशन, जब मैं कम्युनिकेशन पर आऊंगा तो डिटेल्ड में लेकर जाऊंगा आपको, यहां पर पढ़ना है। शॉर्ट में बताऊं कि कभी कभार हमें इनफॉर्मल चीजों को भी यूज करना चाहिए। उस लेक्चर के बाद इस बात का और मतलब समझ जाओगे। यूनिटी ऑफ कमांड का क्या मतलब है? यूनिटी ऑफ कमांड मतलब कि एक व्यक्ति को एक ही जगह से आदेश मिले, दूसरी जगह से आदेश ना मिले। इस बात का ध्यान रखिए, तभी आप directing के काम को सही से अंजाम दे पाएंगे। मुझे लगता है directing अब आप लोगों को सभी को समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना काफी है। Best of luck.